Hello everyone, welcome back to Algorithm Education and my name is Upendra Yadav. तो लास्ट लेक्चर में हम लोग IIT JAM mathematics के syllabus के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और उस syllabus को कवर करने के लिए हमें कौन-कौन सी बुक्स फॉलो करनी चाहिए, कौन-कौन सी बेस्ट बुक है, ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी लास्ट के लेक्चर में बता चुका हूँ। तो अगर आप लोग को नहीं पता है कि मैथमेटिक्स का syllabus क्या होता है और कौन-कौन सी बुक्स फॉलो करनी चाहिए उस syllabus को कवर करने के लिए, मतलब पढ़ने के लिए, तो इसके लिए आप लोग को मेरा लास्ट लेक्चर देखना होगा। आप लोग को लास्ट लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप लोग मेरे लास्ट के लेक्चर को देख सकते हो। अब syllabus को डिस्कस करने के बाद हमारे सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि हमारी preparation and strategy कैसी होनी चाहिए। पहले हमें प्योर मैथमेटिक्स को फिनिश करना चाहिए या फिर पहले हमें अप्लाइड मैथमेटिक्स को फिनिश करना चाहिए, या फिर इन दोनों के कॉम्बिनेशन में हम लोग को सारे टॉपिक पढ़ने चाहिए। तो हमारी preparation and strategy कैसी होनी चाहिए, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। और अगर हमारी प्रिपरेशन और स्ट्रेटजी एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से होगी तो हम लोग एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स भी ला सकते हैं और आप लोग की अच्छे से अच्छी रैंक भी आ सकती है, सिंगल डिजिट भी रैंक आ सकती है अगर आप लोग की preparation and strategy अच्छी होगी। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग यही डिस्कस करेंगे कि आप लोगों की preparation and strategy कैसी होनी चाहिए। तो मैं आप लोगों को केवल एक तरीका नहीं बताऊंगा, मैं आप लोगों को दो तीन तरीके बताऊंगा जिसमें से आप किसी भी एक तरीके को फॉलो कर सकते हो जो आपको ऐसा लगे कि ये मेरे लिए सबसे अच्छा तरीका है, इस तरीके को फॉलो करके मैं एग्ज़ाम में अच्छी रैंक ला सकता हूँ और अच्छा स्कोर कर सकता हूँ। तो उस प्रिपरेशन और स्ट्रेटजी को फॉलो करके आप लोग अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी प्रिपरेशन और स्ट्रेटजी कैसी होनी चाहिए। तो अगर आप लोगों ने अपना मन ये बना लिया है कि मुझे IIT JAM का एग्ज़ाम देना है और अच्छे मार्क्स के साथ क्वालिफाई करना है, आप लोग को जैम का एग्ज़ाम अच्छे मार्क्स के साथ क्वालिफाई करना होगा, मतलब अच्छी रैंक लानी होगी, तभी आप लोग का आईआईटी में एडमिशन होगा। अदरवाइज़ अगर आप लोग क्वालिफाई भी कर लेते हो ना और अच्छी रैंक नहीं आती है तो फिर इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आप लोग का आईआईटी में एडमिशन हो जाएगा। आईआईटी में एडमिशन लेने के लिए आप लोग की जैम में अच्छी रैंक होनी चाहिए, तभी आप लोग का आईआईटी में एडमिशन होगा। तो अच्छी रैंक लाने के लिए, मतलब मैं तो आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग की सिंगल डिजिट रैंक कैसे आए, ठीक है। तो सिंगल डिजिट रैंक लाने के लिए आप लोग को कुछ बातें बहुत ही अच्छे से ध्यान रखनी होंगी और कुछ बातें ऐसी भी हैं जो आप लोग को प्रिपरेशन के टाइम अवॉइड करनी होंगी, ठीक है। और सिंगल डिजिट रैंक लाना कोई इतना डिफ़िकल्ट टास्क नहीं है, बहुत ही सिंपल है।
अगर आप लोग थोड़ा थोड़ा भी ध्यान देते रहोगे ना, मतलब अगर आप लोग डेली बेसिस पर थोड़ा थोड़ा भी पढ़ते रहोगे तब भी आप लोग इजीली सिंगल डिजिट रैंक ला सकते हो। तो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क नहीं है। आप लोग फालतू में ही परेशान होते हो कि हमारी अच्छी रैंक नहीं आएगी। अच्छी रैंक आप लोग की तभी नहीं आती जब आप लोग अच्छे से ध्यान नहीं देते हो। आप लोग कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो मिस्टेक करते हो जिसकी वजह जिसकी वजह से आप लोग की अच्छी रैंक नहीं आ पाती है। तो ऐसी कौन-कौन सी बातें हैं जो आप लोग को प्रिपरेशन के टाइम अवॉइड करनी चाहिए जिससे आप लोग jam mathematics के एग्जाम में अच्छे से अच्छी रैंक ला सको, ठीक है। और पहले हम लोग को कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, पहले प्योर मैथमेटिक्स पढ़ें, अप्लाइड मैथमेटिक्स पढ़ें या फिर इन दोनों के कॉम्बिनेशन में पढ़ें, ये भी मैं आप लोग को बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप लोग को क्या करना होगा, सबसे पहले तो आप लोग को ये पता होना चाहिए कि IIT jam mathematics का syllabus क्या है, एग्जाम का पैटर्न किस टाइप का होता है, मतलब पेपर पैटर्न किस टाइप का होता है एंड मार्किंग स्कीम क्या होती है। तो ये चीज़ें आप लोग को पता होनी चाहिए। तो अगर आप लोग IIT jam mathematics के syllabus को देखना चाहते हो तो लास्ट लेक्चर में मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। एंड jam mathematics के एग्ज़ाम का पैटर्न किस टाइप का होता है, मतलब पेपर पैटर्न क्या होता है और मार्किंग स्कीम क्या होती है, इसको भी मैं ऑलरेडी एक लेक्चर में डिस्कस कर चुका हूँ। तो आप लोग मेरे चैनल पर जाइए, वहाँ पर आप लोग को जैम का फर्स्ट लेक्चर मिल जाएगा जहाँ पर आप लोग ये सारी चीज़ें भी देख सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप लोग को पता होना चाहिए कि IIT jam mathematics का syllabus क्या है, एग्ज़ाम का पैटर्न किस टाइप का होता है एंड मार्किंग स्कीम क्या है एग्ज़ाम की, ठीक है। तो ये आप लोग को पता होनी चाहिए। इसके बाद आप लोगों को क्या करना है कि जो भी jam mathematics का syllabus है ना, उसका आप लोग प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, ठीक है। प्रिंट आउट निकलवाने के बाद आप लोग को क्या करना है कि जो टॉपिक आप लोग के स्ट्रॉन्ग है, मतलब जिन टॉपिक्स को आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो, जो आप लोग को ऑलरेडी आते हैं, आप लोगों ने ग्रेजुएशन के टाइम भी बहुत सारे टॉपिक पढ़े होंगे, ठीक है, और कुछ टॉपिक्स तो ऐसे हैं जो आप लोग को ट्वेल्थ के टाइम भी पढ़ चुके होंगे। तो जो आप लोग के स्ट्रॉन्ग टॉपिक हैं, जो आप लोग को अच्छे से आते हैं, थोड़े बहुत नहीं आते तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन syllabus के अंदर आप लोग को ऐसे टॉपिक ज़रूर मिल जाएंगे जो आप लोग को अच्छे से आते होंगे। तो ऐसे जो भी टॉपिक हैं उनको आप लोग एक बार हाईलाइट कर लीजिए, ठीक है। अब इसके बाद जो आप लोग को करना होगा वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब मैं आप लोग को ये बताने वाला हूँ कि आप लोग को पहले प्योर मैथमेटिक्स पढ़ना है या फिर पहले अप्लाइड मैथमेटिक्स पढ़ना है या फिर इन दोनों के कॉम्बिनेशन में पढ़ना है, क्योंकि इससे आप लोग की रैंक पर बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा। पहले आप लोग प्योर मैथमेटिक्स पढ़ो या फिर अप्लाइड मैथमेटिक्स पढ़ो या फिर इन दोनों के कॉम्बिनेशन में पढ़ो, तो पहले कौन सा टॉपिक पढ़ना चाहिए ये मैं आप लोग को बताऊंगा। तो देखो, अभी तक आप लोगों ने क्या किया कि जो jam mathematics का syllabus था उसमें जो स्ट्रॉन्ग टॉपिक थे उनको आप लोगों ने हाईलाइट कर लिया। हाईलाइट करने के बाद अब आप लोग को ये ऑब्जर्व करना होगा कि जो टॉपिक हमारे बच गए हैं उसमें से सबसे ज़्यादा टॉपिक प्योर मैथमेटिक्स के हैं या फिर अप्लाइड मैथमेटिक्स के हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक केस को कंसिडर करते हैं कि मान लीजिए आप लोग के जो टॉपिक बच गए हैं उसमें जो सबसे ज़्यादा टॉपिक है वो है आपके प्योर मैथमेटिक्स के, ठीक है। और ज़्यादातर केसेस में यही होगा कि आप लोगों के जो टॉपिक सबसे ज़्यादा बचेंगे ना वो प्योर मैथमेटिक्स में ही बचेंगे, क्योंकि अप्लाइड मैथमेटिक्स को तो आप लोग ग्रेजुएशन के टाइम भी पढ़ चुके होते हो और आप लोगों ने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के टाइम भी पढ़ा होगा, तो आप लोगों के ज़्यादा से ज़्यादा जो टॉपिक बचेंगे वो प्योर मैथमेटिक्स के अंदर बचेंगे, ठीक है। तो अगर आप लोग के प्योर मैथमेटिक्स के टॉपिक ज़्यादा से ज़्यादा बच रहे हैं तो सबसे पहले आप लोग को प्योर मैथमेटिक्स फिनिश करना है। इससे क्या होगा कि अगर आप लोग पहले प्योर मैथमेटिक्स के syllabus को फिनिश कर लेते हो तो फिर आप लोग को एग्जाम के टाइम जब दिसंबर जनवरी का टाइम होगा तो वहाँ पर आप लोग को फिर बहुत दिक्कत होने लगेगी। आप लोग को ऐसा लगने लगेगा कि हमारी प्रिपरेशन अच्छे से नहीं हो पाई है या फिर हमारे बहुत सारे टॉपिक हैं जो बच रहे हैं, हमारी अच्छी रैंक नहीं आ सकती है। तो ऐसी बहुत सारी दिक्कतें आएंगी आप लोग को लास्ट के टाइम। तो इन दिक्कतों से बचने के लिए सबसे पहले तो आप लोग को यही करना है कि पहले आप लोग प्योर मैथमेटिक्स के जो भी टॉपिक है ना उनको पहले आप लोग फिनिश कर लीजिए। तो प्योर मैथमेटिक्स जब आप लोग पहले फिनिश कर लोगे उसके बाद जो अप्लाइड मैथमेटिक्स के आप लोग टॉपिक पढ़ोगे जो बच गए हैं, कुछ टॉपिक तो आप लोगों के पहले से ही स्ट्रांग होंगे उनको आप लोग फिर से पढ़ोगे, लेकिन बाकी के कुछ और भी टॉपिक होंगे तो जब आप लोग प्योर मैथमेटिक्स को फिनिश करने के बाद अप्लाइड मैथमेटिक्स को फिनिश करोगे तो जितना टाइम आप लोग प्योर मैथमेटिक्स को फिनिश करने में दोगे ना उससे आधे से कम टाइम में आप लोग की अप्लाइड मैथमेटिक्स फिनिश हो जाएगी। तो आप लोग को फिर लास्ट टाइम में दिक्कत नहीं आएगी और सारी चीज़ें अच्छे से वर्क कर रहे होंगे। फिर आपको ये भी टेंशन नहीं रहेगा कि हमारी प्रिपरेशन अच्छे से हो पाई या नहीं हो पाई, हमारी अच्छी रैंक आएगी या फिर नहीं आएगी, तो ऐसा कोई भी ख्याल नहीं आएगा आपके दिमाग में। तो पहले आप लोग ये कोशिश कीजिए कि अगर प्योर मैथमेटिक्स में आप लोग के बहुत सारे टॉपिक ऐसे बच रहे हैं जो आप लोग को नहीं आते हैं तो पहले आप लोग प्योर मैथमेटिक्स को फिनिश करो, उसके बाद फिर अप्लाइड मैथमेटिक्स को फिनिश करो, ठीक है। अब आते हैं सेकंड केस पर कि जो भी आप लोग के स्ट्रॉन्ग टॉपिक है उनको हाईलाइट करने के बाद जो सबसे ज़्यादा आप लोग के टॉपिक बच रहे हैं वो है अप्लाइड मैथमेटिक्स में। इसका मतलब तो ये हुआ कि आप लोगों ने ग्रेजुएशन के टाइम बहुत ही अच्छे से पढ़ा होगा और आप लोगों का जो प्योर मैथमेटिक्स है वो एक फेवरेट सब्जेक्ट होगा, ठीक है। आप लोग प्योर मैथमेटिक्स के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देते होगे, आप लोग को पसंद होगा, आप लोग को अच्छे से समझ आ रहा होगा। तभी ऐसा हो सकता है कि आप लोग के अप्लाइड मैथमेटिक्स में ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक बच रहे होंगे और प्योर मैथमेटिक्स तो आप लोग को पहले से ऑलरेडी आता होगा, ठीक है। तो अगर आप लोग के अप्लाइड मैथमेटिक्स में सबसे ज़्यादा टॉपिक बच रहे हैं तो आप लोग को ये करना है कि जो भी आप लोग के प्योर मैथमेटिक्स में टॉपिक बच रहे हैं ना उसको पहले आधा फिनिश कर लीजिए, मतलब प्योर मैथमेटिक्स को आधा कंप्लीट कर लीजिए, आधा से ज़्यादा भी आप लोग कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद जो टॉपिक आप लोग के अप्लाइड मैथमेटिक्स में बचे हुए ना, मतलब फिर आप लोग अप्लाइड मैथमेटिक्स को कंप्लीट फिनिश कर सकते हो, उसके पूरे syllabus को कवर कर सकते हो।
इसके बाद आप लोग के कुछ टॉपिक ऐसे रह जाएंगे जो प्योर मैथमेटिक्स में इनकम्प्लीट होंगे, आप लोगों ने कंप्लीट नहीं पढ़ा है अभी तक प्योर मैथमेटिक्स, आधा या फिर आधे से ज़्यादा आप लोगों ने कंप्लीट किया है, ठीक है। ऐसा मैं आप लोगों से इस वजह से कह रहा हूँ क्योंकि देखो जितना आप लोगों को लगता है ना प्योर मैथमेटिक्स में हम लोग को ये आ रहा है, लेकिन असल में ऐसा नहीं होता है। हम लोग को प्योर मैथमेटिक्स में जो लगता है कि ये हमारा कंसेप्ट अच्छे से क्लियर है, लेकिन अगर आप लोग को वही क्वेश्चन प्योर मैथमेटिक्स में थोड़ा सा भी घुमा दिया जाए, अगर हम सिंबल्स के साथ थोड़ा सा भी चेंज कर दें, मतलब अगर आप लोगों ने ए बी और सी के साथ अगर कोई प्रूफ पढ़ा है और उसकी जगह अगर मैं पी क्यू आर कर दूं तो फिर आप लोग को उस प्रूफ को करने में दिक्कत आएगी। तो ऐसा होता है, सभी के साथ होता है, आप लोग के साथ भी होगा कि अगर हम सिंबल्स के साथ थोड़ी भी छेड़छाड़ कर दें तो आप लोग को दिक्कत आएगी। तो ऐसा लगता है कि हमारे जो प्योर मैथमेटिक्स है उसमें इंटरेस्ट है, तो इंटरेस्ट होने के बाद भी प्योर मैथमेटिक्स में हमें बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। तो अगर आप लोग को इंटरेस्ट है प्योर मैथमेटिक्स में, तब भी आप लोग को पहले प्योर मैथमेटिक्स आधे से ज़्यादा फिनिश करना है, उसके बाद आप लोग को अप्लाइड मैथमेटिक्स कंप्लीट फिनिश करना है। फिर आप लोग के पास टाइम बच जाएगा क्योंकि आप लोग अप्लाइड मैथमेटिक्स को एक से दो महीने में फिनिश कर लोगे और अच्छे से पढ़ लोगे और सारी प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर लोगे, प्रैक्टिस भी आप लोग की हो जाएगी, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद आप लोग के पास तीन से चार महीने का टाइम बच जाएगा, तो उसमें आप लोग अपने प्योर मैथमेटिक्स को और अच्छे से क्लियर कर सकते हो। अब यहाँ पर मैं प्योर मैथमेटिक्स के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स क्यों करूँ, मतलब आप लोगों से ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि आप लोग प्योर मैथमेटिक्स को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो, ऐसा इस वजह से बोल रहा हूँ क्योंकि प्योर मैथमेटिक्स के कंसेप्ट अगर आप लोग के अच्छे से क्लियर होंगे, क्योंकि अगर आप लोग को थ्योरी अच्छे से क्लियर होगी तो फिर जो कैलकुलेशन वाले टॉपिक हैं उनको जो कंसेप्ट है उनको कैसे अप्लाई किया जाता है, किसी भी फॉर्मूले को कैसे डिराइव किया जाता है, फॉर्मूला क्या होता है, तो ये आप लोग को फिर रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर थ्योरेटिकल टॉपिक आप लोग के अच्छे होंगे तो फिर आप लोग को अप्लाइड मैथमेटिक्स पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस वजह से पहले ही मैं आप लोग को ये बोल रहा हूँ कि आप लोग पहले प्योर मैथमेटिक्स को फिनिश कीजिए, देन उसके बाद अप्लाइड मैथमेटिक्स को फिनिश कीजिए। अब यहाँ पर तीसरा केस ये आता है कि बहुत सारे स्टूडेंट को ये प्रॉब्लम होती है कि जब आप लोग प्योर मैथमेटिक्स को पहले पढ़ोगे ना तो बहुत सारी दिक्कतें आएंगी। कभी-कभी तो आप लोग को ऐसा लगेगा कि हमसे प्रिपरेशन नहीं हो पाएगी, हम छोड़ दें, या फिर पता नहीं हमारे कैसे मार्क्स आएंगे, अच्छी रैंक आएगी भी या फिर नहीं आएगी, आईआईटी मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, या फिर एनआईटी, जिसके लिए भी आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो। तो ऐसे आप लोगों के दिमाग में बहुत सारे ख्याल आएंगे और ऐसा इस वजह से हो रहा होगा क्योंकि आप लोग को प्योर मैथमेटिक्स पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं आ रहा होगा। आप लोग अप्लाइड मैथमेटिक्स को तो कर रहे होगे ठीक से, लेकिन प्योर मैथमेटिक्स में दिक्कतें आ रही होंगी, इस वजह से आप लोग को लग रहा होगा। तो इसके लिए आप लोग को क्या करना है, अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हो कि हमें छोड़ देना चाहिए, हमें अपनी प्रिपरेशन नहीं करनी चाहिए, तो ये बिल्कुल गलत बात है। क्योंकि देखो, एक तो जो जैम का syllabus है ना मैथमेटिक्स का, वो बहुत ही कम syllabus है और ये आप लोग के पास आईआईटी में एडमिशन लेने के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप लोग जैम के बेसिस पर आप लोग आईआईटी में एडमिशन ले सकते हो। अगर आप लोग ट्वेल्थ के बाद सोचते कि हम लोग आईआईटी में एडमिशन लें तो वो आपके लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क था। मतलब उसका जो एग्ज़ाम होता है आईआईटी जे डबल ई का, वो बहुत हार्ड एग्ज़ाम होता है। आप लोगों ने भी दिया होगा तो आप लोग को पता होगा, ठीक है। तो ये जो आप लोग के पास जैम वाली अपॉर्चुनिटी है ना, ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आईआईटी में एडमिशन लेने के लिए। तो आप लोग को छोड़ना बिल्कुल नहीं है, आप लोग को बस थोड़ी थोड़ी प्रिपरेशन करनी है डेली से, मतलब डेली डेली आप लोग को पढ़ना है। ऐसा नहीं करना है कि आप लोग आज पढ़ रहे हो कल नहीं पढ़ रहे हो या फिर फिर अगले दिन पढ़ रहे हो, फिर दो तीन दिन के लिए गैप कर दिया, तो ऐसा नहीं करना है आप लोगों को। आप लोग को डेली बेसिस पर पढ़ना है, ठीक है। तो अगर आप लोग का ऐसा माइंड कर रहा है कि हमारी प्रिपरेशन अच्छे से नहीं हो पा रही है, तो फिर आप लोग को ये करना है कि प्योर मैथमेटिक्स और अप्लाइड मैथमेटिक्स इन दोनों के कॉम्बिनेशन में आप लोग को पढ़ना है। कॉम्बिनेशन में अब आप लोग को कैसे पढ़ना है, देखो अब आप लोग कॉम्बिनेशन बनाओगे ना तो वो भी आप लोग को सोच समझ कर बनाना है, ठीक है। अब कैसे बनाना है ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो देखो सबसे पहले तो आप लोग रियल analysis को उठाइए। सबसे पहले आप लोग रियल analysis को पढ़ोगे तो रियल analysis प्योर मैथमेटिक्स का टॉपिक है। अब अप्लाइड मैथमेटिक्स में आप लोग को क्या पढ़ना है, तो रियल analysis के साथ आप लोग को इंटीग्रल कैलकुलस पढ़ना है, ठीक है। तो रियल analysis को आप लोग फिनिश भी नहीं कर पाओगे, उससे पहले आप लोग का इंटीग्रल कैलकुलस फिनिश हो जाएगा, क्योंकि बहुत कम syllabus है इंटीग्रल कैलकुलस का। तो जैसे ही आप लोग का इंटीग्रल कैलकुलस फिनिश हो जाए उसके बाद आप लोग को वेक्टर कैलकुलस पढ़ना है। साथ में ही आप लोग को रियल analysis के साथ आप लोग को वेक्टर कैलकुलस पढ़ना है। तो जैसे ही आप लोग रियल analysis को फिनिश करोगे उसके साथ आप लोग इंटीग्रल कैलकुलस और वेक्टर कैलकुलस इन दोनों अप्लाइड मैथमेटिक्स के टॉपिक्स को भी फिनिश कर लोगे, ठीक है। अब इससे आप लोग का फ़ायदा ये होगा कि आप लोग के दिमाग में ये ख्याल नहीं आएंगे कि हमारी अच्छे से प्रिपरेशन हो पाएगी या फिर हमारा पता नहीं क्या होगा, अच्छे मार्क्स आएंगे या फिर नहीं आएंगे। तो ये आप लोग के दिमाग में ख्याल नहीं आएंगे, क्योंकि साथ में आप लोग एक टॉपिक ऐसा पढ़ रहे हो, मतलब अप्लाइड मैथमेटिक्स को आप लोग पढ़ रहे हो जिसमें आप लोग को इंटरेस्ट आ रहा है, जिसमें आप लोग क्वेश्चन को कर पा रहे हो। और अगर प्योर मैथमेटिक्स में थोड़ी सी भी दिक्कत हो रही होगी तो भी आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, मतलब ऐसा नहीं आप लोग सोचोगे कि हमसे नहीं हो पाएगा, तो ये दिमाग में आप लोग के ख्याल नहीं आने वाले हैं। तो जब आप लोग रियल analysis को फिनिश करोगे उसके साथ साथ आप लोग इंटीग्रल कैलकुलस और वेक्टर कैलकुलस को भी फिनिश कर लोगे। अब आप लोग को क्या पढ़ना होगा, अब आप लोगों को ग्रुप थ्योरी पढ़ना है और ग्रुप थ्योरी के साथ आप लोग को अप्लाइड मैथमेटिक्स में क्या पढ़ना होगा, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। तो जैसे ही आप लोग ग्रुप थ्योरी को फिनिश करोगे साथ में आप लोग ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन को भी फिनिश कर लोगे, तो अप्लाइड मैथमेटिक्स तो आप लोग का कंप्लीट हो गया। अब आप लोग का केवल प्योर मैथमेटिक्स में एक टॉपिक बचा है जो है लीनियर अलजेब्रा, जिसको आप लोग आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है। आप लोग के पास एक महीने का सफिशिएंट टाइम होगा जिसमें आप लोग आराम से लीनियर अलजेब्रा को पढ़ सकते हो। और बाद में अगर आप आप लोग के पास और भी एक्स्ट्रा टाइम बचा हो, अब मुझे तो नहीं पता होगा ना कि आप लोग के पास कितना टाइम बचा हुआ है, क्योंकि कोई कोई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको जल्दी से समझ आ जाता है, कोई कोई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको देर से समझ आता है। तो जिनको देर से समझ आएगा उनके पास थोड़ा कम टाइम होगा, जिनको जल्दी से समझ आता, समझ आ जाता है उनके पास थोड़ा ज़्यादा टाइम होगा। तो अगर आप लोग के पास एक्स्ट्रा टाइम बच रहा है तो आप लोग प्योर मैथमेटिक्स के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिए, ठीक है। तो अब आप लोग को मैंने ये तीनों केसेस बता दिए। अगर आप लोग का प्योर मैथमेटिक्स अच्छा है तो आप लोग को क्या करना चाहिए, अगर आप लोग का अप्लाइड मैथमेटिक्स अच्छा है तो आप लोग को क्या करना चाहिए, और अगर आप लोग का प्योर मैथमेटिक्स और अप्लाइड मैथमेटिक्स में कोई सा भी अच्छा नहीं है तो आप लोग को क्या करना चाहिए, ये अब मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो जो हमारा थर्ड पॉइंट था वो यही था। तो इसी थर्ड पॉइंट को मैं अभी तक डिस्कस कर रहा था कि आप लोग को अपने इंटरेस्ट के हिसाब से टॉपिक्स को चूज़ करना है कि पहले हमें कौन सा टॉपिक कवर करना चाहिए, पहले हमें कौन सा टॉपिक फिनिश करना चाहिए, ठीक है। अब इनके अलावा कुछ और भी बातें हैं जो आप लोग को प्रिपरेशन के टाइम ध्यान रखनी चाहिए। तो नेक्स्ट पॉइंट ये है, real analysis and differential calculus is the most important topic of IIT JAM since it is having the highest weightage in the last 5 year. आप लोग का जो रियल analysis और डिफरेंशियल कैलकुलस, यहाँ पर डिफरेंशियल कैलकुलस का मतलब है function of one and several variable, तो रियल analysis और डिफरेंशियल कैलकुलस का सबसे ज़्यादा वेटेज रहता है एग्जाम में। तो ये आप लोग को बात ध्यान रखनी चाहिए क्योंकि आप लोग को सबसे ज़्यादा रियल analysis और डिफरेंशियल कैलकुलस पर ध्यान देना होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, try to cover one और टू सब टॉपिक डेली। इसका मतलब आप लोग जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो, चाहे आप लोग रियल analysis पढ़ रहे हो, ग्रुप थ्योरी पढ़ रहे हो, लीनियर अलजेब्रा पढ़ रहे हो या फिर अप्लाइड मैथमेटिक्स के कोई से भी टॉपिक को पढ़ रहे हो, आप लोग जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो उसमें से आप लोग कुछ सब टॉपिक को उठाइए। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोग रियल analysis पढ़ रहे हो जिसमें आप लोग पॉइंट सेट टोपोलॉजी को पढ़ रहे हो, तो आप लोग को डेली बेसिस का टारगेट बनाना है कि आज हमें ये टॉपिक फिनिश करना है। मतलब अगर पॉइंट सेट टोपोलॉजी पढ़ रहे हो तो आप लोग तीन चार डेफिनेशन को उठाइए, जैसे नेबरहुड क्या होता है, एडहेरेंट पॉइंट क्या होता है, और लिमिट पॉइंट किस तरीके से निकालते हैं, बाउंडेड सेट कैसे निकालते हैं, सुप्रीमम है, इन्फिमम है। तो इस तरीके के आप लोग कुछ टॉपिक को उठाइए। और आप लोग को ऐसा नहीं करना है कि जो टारगेट आप लोग आज लेके चले हो उसको आप लोग फिनिश ही नहीं कर रहे हो, कहीं बाहर घूम रहे हो या फिर कुछ और काम कर रहे हो, तो ऐसा नहीं आप लोग को करना है। जो टारगेट आप लोगों ने आज के लिए बनाया है कि आज हमें ये टॉपिक फिनिश करना है, तो पहले आप लोग उस टॉपिक को फिनिश कर लीजिए। उस टॉपिक को फिनिश करने में आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा कितना टाइम लगेगा, एक से दो घंटे लगेंगे। अगर आप लोग को बहुत ही स्लो समझ आता है तब आप लोग को दो घंटे लगेंगे, और अगर आप लोग को जल्दी समझ आता है तो एक से डेढ़ घंटा लगेगा, इससे ज़्यादा आप लोग को टाइम नहीं लगेगा। तो पहले आप लोगों ने जो टारगेट आज के लिए बनाया है उसको पहले आप लोग फिनिश तो कीजिए, उसके बाद आप लोग चाहे कुछ भी काम करिए, आप लोग चाहे बाहर घूमिए, कुछ भी करिए, कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो टारगेट बनाया है ना उसको पहले आप लोग फिनिश करिए, ठीक है। अब डेली बेसिस पर जो भी टॉपिक्स आप लोग पढ़ रहे हो उन टॉपिक्स के आप लोग को शॉर्ट नोट भी बनाने हैं। अब इन शॉर्ट नोट में आप लोग को लिखना क्या क्या है, जैसे अगर आप लोग कोई डेफिनेशन पढ़ रहे हो तो आप लोग को डेफिनेशन लिखना है। अप्लाइड मैथमेटिक्स में आप लोग को बहुत सारे फॉर्मूले देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोग को उन फॉर्मूले को लिखना है।
और प्योर मैथमेटिक्स के अंदर आप लोग को बहुत सारी थ्योरम के स्टेटमेंट देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोग को उन शॉर्ट नोट के अंदर स्टेटमेंट को भी लिखना है, इनके प्रूफ को नहीं लिखना है, केवल आप लोग को स्टेटमेंट लिखना है, ठीक है। और उनकी बहुत सारी करोलरी भी होती हैं, तो जो भी करोलरी है वो भी आप लोग शॉर्ट नोट के अंदर लिखोगे। और बहुत सारे रिजल्ट होते हैं, प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कुछ ट्रिक्स होती हैं, तो ये सारी चीज़ें आप लोग को इन शॉर्ट नोट के अंदर लिखनी है। अब हर टॉपिक के आप लोग को ऐसे शॉर्ट नोट बनाने हैं। अब इन शॉर्ट नोट को बनाने से आपका फ़ायदा क्या होगा? इससे आप लोग का फ़ायदा ये होगा कि जब आप लोग रिवीजन करोगे तब आप लोग आसानी से इन शॉर्ट नोट की हेल्प से आप लोग रिवीजन कर सकते हो। तो हर टॉपिक के शॉर्ट नोट बनाना ये आप लोग के लिए बहुत ज़रूरी है, इससे आप लोग की बहुत ज़्यादा हेल्प होगी, ठीक है। अब जैसे जैसे आप लोग टॉपिक्स को पढ़ते जाओगे और साथ में अगर आप लोग शॉर्ट नोट्स को भी बनाते जाओगे तो वीकेंड के टाइम आप लोग को ये करना है कि आप लोगों ने इस वीक के अंदर क्या पढ़ा वो आप लोग को एक बार रिवाइज करना है। तो शॉर्ट नोट की हेल्प से आप लोग उन टॉपिक्स को एक साथ जल्दी से रिवाइज कर सकते हो कि आप लोगों ने इस वीक के अंदर क्या-क्या टॉपिक्स को कवर किया है, ठीक है। और अगर कोई टॉपिक बच गया हो, ऐसा लग रहा हो आप लोगों को कि ये टॉपिक हमारा अच्छे से क्लियर नहीं हुआ है, इसमें थोड़ा सा ये डाउट है या फिर ये टॉपिक अच्छे से क्लियर नहीं हुआ है, तो उस टॉपिक को आप लोग वीकेंड के टाइम अच्छे से कवर कर सकते हो। एक तो आप लोगों ने पहले से उस टॉपिक को पढ़ रखा होगा और फिर से अगर आप लोग उस टॉपिक को पढ़ोगे तो आप लोग को फिर, अ, समझने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आसानी से वो आप लोग को टॉपिक अच्छे से समझ आ जाएगा। और जैसे ही आप लोग किसी भी टॉपिक को फिनिश कर लेते हो तो उस टॉपिक को फिनिश करने के बाद उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन हो उन क्वेश्चन को आप लोग ट्राई करोगे। अब जैसे आप लोग रियल analysis को पढ़ रहे हो तो रियल analysis में मान लीजिए आप लोग सीक्वेंस एंड सीरीज़ इस टॉपिक को पढ़ रहे हो, तो सीक्वेंस एंड सीरीज़ पढ़ने के लिए आप लोग बार्टले की बुक को फॉलो कर रहे होंगे। तो बार्टले की बुक में जो पीछे एक्सरसाइज के क्वेश्चन दिए गए हैं, तो जैसे ही आप लोग सीक्वेंस एंड सीरीज़ में किसी भी टॉपिक को फिनिश कर रहे हो, जैसे आप लोगों ने ये फिनिश कर लिया कि किसी भी सीक्वेंस को बाउंडेड, मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग, डिक्रीजिंग और लिमिट किस तरीके से निकालते हैं, ठीक है, ये अगर आप लोगों ने पता कर लिया तो अब आप लोग को इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन भी सॉल्व करने होंगे। तो जो भी बुक आप लोग फॉलो कर रहे हो उस बुक में आप लोग को बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे जो आप लोग को सॉल्व करने होंगे। तो साथ में आप लोग को क्वेश्चन भी सॉल्व करने हैं, जिससे आप लोग को ये आइडिया लग जाएगा कि जो कंसेप्ट या फिर जो टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा है उसको कैसे अप्लाई किया जाता है, उसको कैसे यूज किया जाता है। और एक्सरसाइज के अंदर आप लोग को हर तरीके के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, सिंपल से सिंपल क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएंगे और हार्ड से हार्ड क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएंगे। तो पहले आप लोग सिंपल क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, क्योंकि जब आप लोग को छोटे-छोटे कंसेप्ट, बेसिक टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाएंगे तो जो लॉन्ग और डिफिकल्ट क्वेश्चन होते हैं उनमें क्या होता है कि जब आप लोग उनको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करते टाइम आप लोग को बहुत सारे छोटे-छोटे कंसेप्ट का यूज़ करना होता है। ऐसा नहीं होता कि केवल आप लोग एक कंसेप्ट की हेल्प से आप लोग उन लॉन्ग आंसर को सॉल्व कर सकते हो, ऐसा नहीं होगा।
आप लोग को वहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे कंसेप्ट को यूज़ करना होता है, बहुत सारे थ्योरम्स के स्टेटमेंट को यूज़ करना होता है, बहुत सारे रिजल्ट एंड प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करना होता है। तो जब आप लोग को छोटी-छोटी चीज़ें अच्छे से याद होंगी, छोटी-छोटी चीज़ें अच्छे से क्लियर होंगी, बेसिक कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होंगे, तो फिर जो बड़े-बड़े क्वेश्चन हैं, जो थोड़े हार्ड क्वेश्चन होंगे, उनको भी करने में आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो डेली बेसिस पर आप लोग को क्वेश्चन भी ट्राई करने हैं। अब अगर आप लोग इन सभी पॉइंट को फॉलो कर रहे हो जो अभी तक मैंने आप लोग को बताए हैं, तो आप लोग डेफिनेटली अच्छी रैंक सिक्योर कर सकते हो। और यहाँ पर जो मैंने अभी तक आप लोग को पॉइंट बताए हैं वो कुछ ऐसे पॉइंट नहीं बताए जो आप लोग नहीं कर सकते हो। आप लोग बहुत ही अच्छे से इन सभी पॉइंट को फॉलो कर सकते हो। और ऐसा भी मैंने आप लोग को नहीं बोला है कि आप लोग को डेली छः से सात घंटे पढ़ाई करनी है, ऐसा आप लोग को बिल्कुल नहीं करना है। आप लोग को डेली केवल दो से तीन घंटे पढ़ाई करनी है। तीन घंटे भी आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा हैं। तो दो से तीन घंटे भी अगर आप लोग पढ़ाई करोगे तब भी आप लोग IIT jam mathematics के एग्ज़ाम में बहुत अच्छी रैंक लेके आ सकते हो। पहले एक से दो घंटे आप लोग टॉपिक्स को समझने में दीजिए कि टॉपिक्स के अंदर जो कंसेप्ट दिया गया है वो है क्या, उसका मतलब क्या है, उसको किस तरीके से यूज़ किया जाता है। तो एक से दो घंटे तो आप लोग ये समझिए। उसके बाद आप लोग एक घंटे क्वेश्चन को ट्राई कीजिए कि इस टॉपिक के ऊपर जो भी क्वेश्चन आप लोग को बुक में दिए गए हो उन क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, जिससे जो कंसेप्ट आप लोगों ने पढ़ा है अभी थोड़ी देर पहले वो कंसेप्ट आप लोग का बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब इतना सारा कुछ करने के बाद आप लोग का syllabus भी कंप्लीट हो गया होगा, सारे कंसेप्ट भी अच्छे से क्लियर हो गए होंगे और आप लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन को भी ट्राई कर चुके होंगे। अब एक और लास्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट काम बचा हुआ है, वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करना। जब तक आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करोगे तब तक आप लोग को बिल्कुल भी ये आइडिया नहीं लगेगा कि एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन का लेवल क्या रहता है, सिंपल रहता है, एवरेज रहता है या फिर हार्ड रहता है। तो जब तक आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करोगे तब तक आप लोग अच्छी रैंक नहीं ला सकते हो। अगर आप लोग की पहले रैंक 50 आ रही हो और अगर आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हो तो फिर आप लोग की 50 की बजाय आप लोग की रैंक 10 आएगी। तो इस वजह से जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं वो आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपकी अच्छी रैंक लाने में, ठीक है। तो अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लोग को कैसे सॉल्व करने हैं, तो देखो जब आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, अब एग्जाम में आप लोग को एमसीक्यू क्वेश्चन, एमएसक्यू क्वेश्चन और एनईटी क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो जब आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करोगे और उसमें जब आप लोग एमएसक्यू क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो इन क्वेश्चन को सॉल्व करने में आप लोग को दिक्कत आएगी, क्योंकि एमएसक्यू क्वेश्चन में एक ऑप्शन भी सही हो सकता है, दो ऑप्शन भी सही हो सकते हैं, तीन भी सही हो सकते हैं और चारों ऑप्शन भी सही हो सकते हैं। तो एमएसक्यू क्वेश्चन को सॉल्व करने में आप लोग को दिक्कत आएगी। तो अभी आप लोग को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। पहले आप लोग को फोकस करना है एमसीक्यू क्वेश्चन पर और एनईटी क्वेश्चन पर। एमसीक्यू क्वेश्चन में क्या होता है कि आप लोग को चार ऑप्शन दिए जाएंगे जिसमें से एक ऑप्शन करेक्ट होगा। तो आप लोग सबसे पहले एमसीक्यू क्वेश्चन पर ध्यान कीजिए और यहाँ पर आप लोग को ये ध्यान रखना है कि आप लोग का गलत ऑप्शन टिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन मतलब जो सेक्शन ए में हम लोग को क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो एमसीक्यू क्वेश्चन होते हैं और इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है। तो यहाँ पर हम लोग को ध्यान देने की ज़रूरत है कि जब आप लोग एमसीक्यू क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो आप लोग को ऑप्शन गलत टिक नहीं करने हैं, आप लोग को एक्यूरेसी भी ध्यान रखनी होगी, ठीक है। मतलब एक्यूरेसी हमारी ज़्यादा से ज़्यादा मेंटेन करनी होगी आप लोग को, ठीक है। और एनईटी क्वेश्चन पर भी आप लोग को ध्यान देना होगा, लेकिन यहाँ पर आप लोग को ऑप्शन नहीं दिया होता है, यहाँ पर आप लोग को एक जो भी आंसर मिलेगा वो एक रियल नंबर होता है। तो सबसे पहले आप लोग को एमसीक्यू क्वेश्चन और एनईटी क्वेश्चन पर ध्यान होगा, सबसे ज़्यादा ध्यान देना होगा। उसके बाद फिर आप लोग को एमएसक्यू क्वेश्चन पर ध्यान होगा, क्योंकि जो एमएसक्यू क्वेश्चन होते हैं वो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। आप लोग को एक स्टेटमेंट दे दिया जाएगा और उससे रिलेटेड आप लोग को चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे। तो अगर आप लोग को उस स्टेटमेंट के बारे में बहुत ही अच्छे से नॉलेज होगी तो आप लोग एमएसक्यू क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक। क्योंकि ज़्यादातर एमएसक्यू क्वेश्चन स्टेटमेंट बेस्ड होते हैं। तो पहले अगर आप लोग एमसीक्यू और एनईटी पर ध्यान देते हो तो इनसे क्या होगा कि कंसेप्ट आप लोग का जो होगा वो बहुत ही अच्छे से बिल्ड हो जाएगा, आप लोग को सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। फिर आप लोग को एमएसक्यू क्वेश्चन को भी सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर आप लोग पहले ही एमएसक्यू क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो फिर आप लोग को दिक्कत आएगी। तो पहले आप लोग को ध्यान रखना है, पहले आप लोग एमसीक्यू क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, एनईटी पर ध्यान दोगे, उसके बाद आप लोग को एमएसक्यू क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। अब मैंने आप लोगों को यहाँ पर बहुत सारी बातें बता दी, इनमें से अगर आप लोग 90% भी फॉलो करते हो तब भी आप लोग अंडर 100 रैंक ला सकते हो। और मैंने आप लोग को यहाँ पर कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं बताया जिसको फॉलो करने में आप लोग को दिक्कत आए, आप लोग को कोई भी पॉइंट फॉलो करने में दिक्कत नहीं आएगी। और डेली बेसिस पर आप लोग को केवल ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग को 2 से 3 घंटे ही पढ़ाई करनी है, इससे ज़्यादा आप लोग को पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप लोग को यहाँ पर बात ध्यान ये रखनी है कि आपको कोई भी दिन मिस नहीं करना है, मतलब ऐसा नहीं करना है कि आप लोग आज पढ़ रहे हो, कल नहीं पढ़ रहे हो, 2 दिन फिर पढ़ रहे हो, फिर आप लोगों ने 10 दिन के लिए गैप कर दिया, तो आप लोग को ऐसा नहीं पढ़ना है। आप लोग थोड़ा-थोड़ा पढ़ो लेकिन डेली बेसिस पर पढ़ो, ठीक है। अब आप लोग ये तो समझ गए कि अच्छी रैंक लाने के लिए हम लोग को किन-किन बातों को ध्यान रखना चाहिए, लेकिन अब कुछ ऐसे पॉइंट भी तो हैं जो हम लोग को अपनी प्रिपरेशन के टाइम अवॉइड करनी चाहिए। अगर आप लोग उनको अवॉइड नहीं करते हो तो फिर आप लोग एग्जाम में अच्छी रैंक नहीं ला सकते हो, क्योंकि अगर आप लोगों ने कोई भी एक गलत पॉइंट को फॉलो कर लिया तो फिर आप लोग सीधे नीचे दिखाई दोगे, आप लोग की अच्छी रैंक नहीं आएगी। लेकिन अगर अच्छे पॉइंट में से अगर आप लोग एक दो पॉइंट को फॉलो नहीं करते हो तो फिर आप लोग की रैंक पर इतना ज़्यादा फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, लेकिन पड़ेगा तो ज़रूर, लेकिन उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा जितना कि आप लोग गलत पॉइंट को फॉलो करने के बाद आपकी रैंक पर फ़र्क पड़ेगा। तो आप लोग को ये बात तो ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए कि ऐसे कौन-कौन से पॉइंट हैं जो हम लोगों को अपनी प्रिपरेशन के टाइम अवॉइड करने चाहिए। तो ऐसे कौन-कौन से पॉइंट हैं वो देखो, सबसे पहले तो आप लोग को ये नहीं करना चाहिए कि आप लोग ऐसा सोच रहे हो कि ये वाला टॉपिक हम लोग कल कर लेंगे या फिर हम परसों कर लेंगे, आज ये वाला टॉपिक नहीं पढ़ते हैं, इसको हम लोग एक महीने बाद पढ़ेंगे, या फिर पहले हम लोग ये वाला टॉपिक पढ़ लेते हैं, इसको छोड़ देते हैं, इसको हम लोग इस टॉपिक को पढ़ने के बाद पढ़ेंगे। मतलब आप लोग क्या कर रहे हो कि टॉपिक्स को टाल रहे हो, आप लोग आज नहीं पढ़ रहे हो, आज की बजाय कल पढ़ रहे हो, कल की बजाय आप लोग परसों पढ़ रहे हो, तो ऐसा आप लोग को बिल्कुल नहीं करना है। अब सेकंड चीज़ आप लोग को क्या अवॉइड करनी चाहिए कि आप लोग को सोशल मीडिया से दूर रहना है। जैसे जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, व्हाट्सअप है, फेसबुक है, यूट्यूब है, तो जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उनसे आप लोग को दूर रहना होगा। अब कुछ प्लेटफॉर्म ऐसे हैं जिनसे आप लोग को बिल्कुल दूर नहीं होना है, जैसे यूट्यूब है। अगर आप लोग यूट्यूब से बिल्कुल ही दूर हो जाओगे तो फिर आप लोग अपनी पढ़ाई को कैसे करोगे। और व्हाट्सअप से भी आप लोग को बिल्कुल दूर नहीं रहना है, क्योंकि व्हाट्सअप में भी आप लोग को बहुत सारे अच्छे अच्छे ग्रुप देखने को मिल जाएंगे जिसमें आप लोग को IIT JAM से रिलेटेड, CSIR NET से रिलेटेड, गेट से रिलेटेड, NBHM से रिलेटेड आप लोग को बहुत सारा कंटेंट मिल जाता है PDF फॉर्मेट में। तो आप लोग को व्हाट्सअप से भी बिल्कुल दूर नहीं रहना है। अगर आप लोग को PDF की किसी बुक की PDF की ज़रूरत है तो आप लोग व्हाट्सअप से भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके लिए आप लोग के पास एक अल्टरनेट चांस भी है जो कि है टेलीग्राम चैनल। तो आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर भी बहुत सारा कंटेंट देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करोगे तो वहाँ पर भी आप लोग को IIT JAM और CSIR NET से रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट देखने को मिल जाएगा, बहुत सारी आप लोग को PDF देखने को मिल जाएंगी। तो अगर आप लोग IIT JAM की प्रिपरेशन कर रहे हो और अगर किसी बुक को परचेज नहीं करना चाहते हो, पहले आप लोग देखना चाहते हो कि इस बुक में किस टाइप का कंटेंट दिया गया है, लैंग्वेज जो दी गई है वो हमारे टाइप की है या फिर ये नहीं, मतलब हमको समझ आएगी या फिर नहीं आएगी, तो PDF फॉर्मेट में आप लोग को बहुत सारी बुक मिल जाएंगी व्हाट्सएप पर भी और टेलीग्राम चैनल पर भी। तो आप लोग को व्हाट्सएप से, यूट्यूब से, टेलीग्राम चैनल से, इनसे बिल्कुल दूर नहीं होना है। और आप लोग को ऐसा भी नहीं करना है कि आप लोग पूरे दिन व्हाट्सएप को ही खोले बैठे हो, आप लोग पूरे दिन यूट्यूब में कुछ और ही देख रहे हो, तो ऐसा भी आप लोग को बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप लोग ऐसा करोगे तो फिर आप लोग की अच्छी रैंक नहीं आने वाली है। अब जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, बाकी के और भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जो किसी भी काम के नहीं हैं, तो ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को आप लोग को अवॉइड करना होगा और बिल्कुल अवॉइड करना है। आप लोग को खोलने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग को फेसबुक खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग को इंस्टाग्राम खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फेसबुक और इंस्टाग्राम पर जो भी आपके यूज़फुल का कंटेंट है वो आप लोग को व्हाट्सअप और टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा, तो आप लोग यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो आप लोग को फेसबुक और इंस्टाग्राम से बिल्कुल अलग रहना है। और व्हाट्सअप और यूट्यूब और टेलीग्राम चैनल पर आप लोग कभी-कभी खोल के देख सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप लोग पूरे पूरे दिन उसी में अपना, अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। तो ऐसा आप लोग को नहीं करना है। तीसरा पॉइंट क्या है जो आप लोग को अवॉइड करना चाहिए? तीसरा पॉइंट ये है कि आप लोग को ग्रुप स्टडी नहीं करनी है। तो पहले तो आप लोग अकेले पढ़ने की आदत डाल लीजिए, और ऐसा नहीं है कि ग्रुप स्टडी हेल्पफुल नहीं होती है, ग्रुप स्टडी हेल्पफुल होती है, क्योंकि अगर आप लोग को कोई टॉपिक अच्छे से समझ नहीं आ रहा है तो आपका जो भी दोस्त है, अगर आप लोग ग्रुप स्टडी कर रहे हो तो जो भी आपका फ्रेंड है उससे आप लोग पूछ सकते हो। एक फ्रेंड को समझ नहीं आ रहा है तो आप लोग दूसरे फ्रेंड से भी पूछ सकते हो, और हो सकता है कि आप लोग को एक टीचर अच्छे से नहीं समझा पाए और आपका फ्रेंड उसी टॉपिक को अच्छे से समझा सकता है। तो ऐसा नहीं है कि ग्रुप स्टडी हेल्पफुल नहीं होती, ग्रुप स्टडी हेल्पफुल होती है, लेकिन अगर आप लोग ग्रुप स्टडी कर रहे हो ना तो ग्रुप स्टडी में 3 से 5 मेंबर ही होने चाहिए इंक्लूडिंग यू, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। क्योंकि ग्रुप स्टडी के टाइम अगर 5 से ज़्यादा मेंबर होंगे तो फिर आप लोग साथ में लड़ाई झगड़ा भी करोगे, आप लोग बातें भी करोगे, तो फिर वो ग्रुप स्टडी तो नहीं होगी, फिर वो एक सोशल इवेंट हो जाएगा जो कि आप लोग को बिल्कुल नहीं करना है। तो आप लोग अगर ग्रुप स्टडी करते हो तो फिर ग्रुप स्टडी में आप लोग को 3 से 5 मेंबर ही अलाउडेड हैं इंक्लूडिंग यू, ठीक है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। अब लास्ट पॉइंट क्या है, अब नेक्स्ट पॉइंट आप लोग को ये ध्यान रखना है कि आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा ये गैस नहीं करना है कि ये वाला क्वेश्चन में एग्जाम में पूछा जाएगा, ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, ऐसा आप लोग को बिल्कुल नहीं करना है। और ना ही किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप लोग को शॉर्टकट ढूंढने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप लोग शॉर्टकट को ही ट्राई करोगे और अगर क्वेश्चन को थोड़ा सा भी घुमा दिया गया तो फिर आप लोग क्वेश्चन को गलत अटैम्प्ट कर लोगे। तो इस वजह से ना तो आप लोग को गैस करना है कि ये वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा या फिर नहीं पूछा जाएगा, और ना ही आप लोग को शॉर्टकट के पीछे भागना है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो आप लोग को अवॉइड करने चाहिए अपनी प्रिपरेशन के टाइम। तो अब आप लोग को अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि हमारी preparation and strategy कैसे होनी चाहिए। और IIT JAM से रिलेटेड मैं 3 लेक्चर्स बना चुका हूँ, जिसमें से फर्स्ट लेक्चर में हम लोगों ने ये देखा था कि IIT JAM क्या होता है, अपॉर्चुनिटी क्या-क्या होती है, एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट क्या-क्या होती है एंड एग्जाम पैटर्न किस टाइप का होता है। देन इसके बाद सेकंड लेक्चर में हम लोगों ने ये देखा था कि IIT JAM का syllabus क्या है और उस syllabus को कवर करने के लिए हमें कौन-कौन सी बुक्स फॉलो करनी चाहिए, कौन-कौन सी बेस्ट बुक हैं, ठीक है। और उसके बाद थर्ड लेक्चर में, जो कि आज ये आप लोग देख चुके हो, तो इस लेक्चर में हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि हमारी preparation and strategy कैसी होनी चाहिए। तो अगर आप लोगों ने ये तीनों लेक्चर्स देखे होंगे तो IIT JAM से रिलेटेड अब आप लोग को सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब आप लोग अपनी प्रिपरेशन को बहुत ही अच्छे से कर सकते हो और आप लोग अच्छी रैंक ला सकते हो। और अगर आप लोग का IIT JAM से रिलेटेड कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। जितनी जल्दी हो सकेगा उतनी जल्दी मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में एक न्यू टॉपिक के साथ।